तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ब्यूरो के प्रेडिक्शन में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले Delhi Capitals IPL 2024 का स्क्वाड कंपोजिशन करेंगे। तो आगे बात करते हैं इनके टीम स्पेशलाइजेशन देखते हैं। इसके अंदर कुछ टॉपिक भी डिस्कस किया जाएगा। तो पहली टॉपिक की बात करें जो कि विकेट कीपर्स है। दोस्तों, Delhi Capitals की टीम इस बार IPL 2024 में छह विकेट कीपर्स बल्लेबाज के साथ आपको इस टूर्नामेंट में नजर आने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं Delhi Capitals की टीम में आपको काफ़ी सारे विकेट कीपिंग के ऑप्शन देखने को मिलेंगे और इस टीम के विकेट कीपिंग कुछ इस प्रकार है, जहां पर ऋषभ पंत है, ट्रिस्टन स्टब्स है, अभिषेक पोरेल है, कुमार कुशाग्रा, रिक्की बुई और साई होप है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें जो कि बैट्समैन है, Delhi Capitals का बैटिंग IPL में बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है। टीम के बैट्समैनों ने इतिहास में कई सारे महत्वपूर्ण यादगार उपलब्धियां बनाई। यहाँ कुछ महत्वपूर्ण बैटिंग स्टार्स की जानकारी इस प्रकार है, जो कि पृथ्वी शॉ है, हैरी ब्रूक है, यश धुल है, स्वास्तिक चिकरा और डेविड वार्नर है। अब अगर बात करते हैं ऑलराउंडर, जहाँ पे Delhi Capitals की टीम में काफ़ी सारे आपको ऑलराउंडर देखने को मिल सकते हैं, जो कि मिचेल मार्श है, ललित यादव है और सुमित कुमार है। अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि स्पिनर्स है। Delhi Capitals में स्पिनर गेंदबाजों को आपको कमी देखने को नहीं मिल सकती है, जिसमें आप देख सकते हैं कुलदीप यादव है, अक्षर पटेल है, प्रवीण दुबे और विक्की ओस्टवाल है। बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि फास्ट बॉलर के ऊपर हो गए। तो बात करें तो तेज गेंदबाजों की सूची में Delhi Capitals के पास काफ़ी सारे फास्ट बॉलर्स भी हैं, जो कि हैं एरन नॉर्जी है, मुकेश कुमार है, खलील अहमद है, जिस ईशांत शर्मा, लुंगी नगेडी, जी रिचार्डसन और रसिक सलीम है। अब आगे बात करते हैं इनके स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग इलेवन, जहां पे पहली प्लेयर का नाम ले जो कि पृथ्वी शॉ है। तो भारतीय क्रिकेट और युवा बल्लेबाज पृथ्वी शॉ आपको इस टीम में ओपनिंग खिलाड़ी के तौर पे देखने को मिलते हैं। उन्होंने अपने बल्लेबाज से अपनी टीम को पास में कुछ मैच में काफ़ी अच्छा स्टार्ट दिया। उनका होना इस टीम के लिए एक ओपनर के तौर पर काफ़ी कम होगा। प्लेयर की बात करें जो कि डेविड वार्नर है, ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज बल्लेबाज और धाकड़ ओपनर डेविड वार्नर इस टीम के घातक ओपनर बल्लेबाज जो अपनी टीम को काफ़ी तेज़ स्टार्ट देते हैं और कम गेंदों में ज़्यादा रन बनाते हैं। तीसरी प्लेयर की बात करें जो कि मिचेल मार्श है। मिचेल मार्श ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी जो अपने स्थिरता के गेम के लिए जाने जाते हैं। वह एक छोर से अपने विकेट बचाकर और अपनी टीम को एक, एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। इस खिलाड़ी का होना इस टीम के लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। चौथी प्लेयर की बात करें जो कि हैरी ब्रूक है। इंग्लैंड के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज इस टीम के मिडिल ऑर्डर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन जाते हैं, क्योंकि लास्ट कुछ वर्ष में यह आक्रामक क्रिकेट खेलते हैं। वहीं पांचवी प्लेयर की बात करें जो कि ऋषभ पंत है। भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज जो जाने जाते हैं अपने बेबाक अंदाज में बल्लेबाज करने के लिए इस साल का टीम की कप्तानी करते नजर आएंगे। साथ ही साथ एक्सीडेंट के बाद एक साल की क्रिकेट से दूर रहने के बाद वापसी करेंगे, अपनी टीम को एक अच्छी मुकाम पर पहुंचाने वाले खिलाड़ी इस टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। वहीं अगर चौथी सिक्स प्लेयर की बात करें जो कि ललित यादव है, Delhi Capitals के लिए टीम के एक कमाल के बल्लेबाज और ऑलराउंडर के नेक्स्ट प्लेयर की बात करें जो कि ललित यादव है, तो Delhi Capitals की टीम के लिए एक कमाल के ऑलराउंडर के रूप में भारतीय खिलाड़ी जो इस टीम में काफ़ी सटीक बैठते हैं। टीम साथ ही साथ उनके बल्लेबाजी और गेंदबाजी का हुनर फायदा उठाना चाहिए। सातवीं प्लेयर की बात करें जो कि अक्षर पटेल है। अक्षर पटेल ने दिल्ली के कैपिटल्स के लिए IPL में अच्छा प्रदर्शन किया, अपने खुद के बॉलिंग के कौशल के साथ बल्लेबाजी के महत्वपूर्ण योगदान दिया। उनका संदर्भ प्रदर्शन Delhi Capitals को अपने प्रतियोगिता में मजबूती और सामर्थ्य दिखाने में मदद करती है। आठवीं प्लेयर की बात करें तो एनरिच नॉर्जी। एनरिच नॉर्जी जो Delhi Capitals के लिए IPL में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उन्होंने अपनी तेज गेंदबाजी और सही निशानेबाजी की प्रशंसा है। उनका प्रदर्शन टीम को बॉलिंग दीप्त और समर्थ और स्थापित प्रदान करता है। वे मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। नौवीं प्लेयर की बात करें जो कि खलील अहमद है। भारतीय युवा तेज गेंदबाज ऑप्शन के रूप में खलील अहमद इस टीम के लिए एक बेहतर चॉइस बन सकते हैं। हम दसवीं प्लेयर की बात करें जो कि कुलदीप यादव है। कुलदीप यादव पहले कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए खेल चुके हैं। दिल्ली के लिए खेलते हुए उन्होंने काफ़ी सारे विकेट्स निकाले हैं। अपनी टीम का एक अच्छा स्टार्ट ब्रेकिंग थ्रू भी दिलाते हैं, स्पिन गेंदबाज की तरह उभरे हैं। वहीं ग्यारहवीं प्लेयर की बात करें जो कि मुकेश कुमार है, भारतीय गेंदबाज जो कि बिहार से है, वो इस टीम के लिए एक मुख्य गेंदबाज के तौर पर खेल सकते हैं। उनका परफॉर्मेंस लास्ट के कुछ T20 IPL में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला। काफ़ी अच्छा विकल्प भी है मुकेश कुमार को लेने के लिए। तो Delhi Capitals की काफ़ी बैलेंस टीम नज़र आ रही है। तो बस दोस्तों, यह Delhi Capitals की टीम अब कंपोजिशन ये क्या Delhi Capitals इस बार अपने फाइनल टाइटल्स को अपने नाम कर सकते हैं या नहीं कर सकते है, यह देखना बहुत ही इंटरेस्ट होगा। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।